गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं miss Poonam Nijhawan, Hindi teacher Mount Litera Zee school Jhansi. बच्चों, आज हम चैप्टर थ्री संधि पढ़ेंगे। दो वर्णों के आपस में मेल से जो विकार उत्पन्न होता है उसे संधि कहते हैं। संधि के तीन भेद हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। अब हम पढ़ेंगे संधि। संधि विच्छेद क्या है? संधि का अर्थ है मिलना, विच्छेद का अर्थ है अलग होना। दो वर्णों के मेल से बने नए शब्द को वापस पहले वाली स्थिति में लाना संधि विच्छेद कहलाता है। जैसे पुस्तकालय, इसमें दो शब्द जुड़े हैं, पुस्तक धन आलय। अब हमने जब दोनों को अलग करा तो ये विच्छेद हुआ इसका। संधि का क्या हुआ? विच्छेद। सूर्य अस्त, सूर्य प्लस अस्त, इसमें भी दो शब्द जुड़े हैं, एक सूर्य और दूसरा अस्त। ठीक है बच्चों, तो इसको बोलते हैं संधि विच्छेद करना। स्वर संधि, दो स्वरों के मेल से जो वर्ण परिवर्तन होता है उसे संधि कहते हैं। जैसे रवि धन इंद्र, यहाँ रवि का ई शब्द इंद्र शब्द के ई के साथ मिलकर ई में परिवर्तन हो गया है, यानी छोटा ई और छोटी ई को जब हम मिलाएंगे आपस में तो ये बड़ी ई का रूप ले लेगा, तो हमारा शब्द बन जाएगा रविंद्र। स्वर संधि के पांच भेद होते हैं, दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि और अयादि संधि। तो अब हम आगे इन संधियों के बारे में पढ़ेंगे। दीर्घ संधि, ह्रस्व या दीर्घ अ इ उ के बाद यदि ह्रस्व दीर्घ अ इ उ आए तो दोनों के स्थान पर दीर्घ आ इ उ हो जाता है, इसे दीर्घ संधि कहते हैं। यानी अ के बाद अगर छोटा अ आए तो बड़ा आ, छोटी ई के बाद छोटी ई आए तो बड़ी ई, छोटे उ के बाद बड़ा उ आए तो बड़ा उ, अगर छोटे उ के बाद उ आए तो भी बड़ा उ बनता है। जैसे शिक्षा धन अर्थी, शिक्षा आ बड़ा आ, उसके बाद छोटा आ आ रहा है तो ये बड़ा आ बन गया, शिक्षार्थी। रविंद्र, रवि, रवीश, रवि प्लस ईश, छोटी ई प्लस बड़ी ई बना बड़ी ई। भानु उदय, भानु नामे बड़ा उ है और उदय में छोटा उ है। अब बड़ा उ और छोटा उ मिलके बन गए दीर्घ, यानी बड़ा उ बन जाएगा। इसके बाद भू ऊर्जा, भू बड़ा ऊ और फिर उसके बाद बड़ा ऊ आया है तो ये भी आपस में मिलके बड़ा ऊ बन जाएंगे, भूर्जा माने भूमि की ऊर्जा। तो बच्चों आपको दीर्घ संधि समझ में आ गई होगी। जब अ या आ का संयोग छोटी ई, बड़ी ई, छोटा ऊ, बड़ा ऊ तथा री से होता है तो ये क्रमशः ए, ओ और अर हो जाता है। इस प्रकार की संधि गुण संधि कहलाती है। क्या कहलाती है? गुण संधि। यदि छोटे आ के बाद बड़ा आ आए और छोटी ई के बाद बड़ी ई आए तो ए बन जाता है। अ आ के बाद उ उ आए तो इसका ओ हो जाता है। अ आ के आए री तो इसका अर हो जाता है। जैसे नर धन ईश, अ नर, अ की आवाज़ सुनाई दे रही है, ईश बड़ी ई है तो अ धन ई क्या बन गया? ए बन गया। ए क्या है? स्वर है और ये एक मात्रा के रूप में प्रयोग हो रहा है तो ये क्या बन गया? नरेश। महाधन उत्सव, बड़ा आ प्लस छोटा ऊ तो ये क्या बन गया? ओ बन गया, ओ की मात्रा बन गई तो ये क्या बन जाएगा मिलके? महोत्सव बन जाएगा। इसी तरह महाधन ऋषि महर्षि हो जाएगा। अब हमारी आती है वृद्धि संधि। जब आ या आ के बाद ए या आई हो तब दोनों को ए, और जब आ के बाद आ के बाद ओ या औ हो तो दोनों का औ हो जाता है। इसे वृद्धि संधि कहते हैं। जैसे एक धन एक, क और अ, तो ये मिलके ऐ हो गए तो अकैक हो गया। परम धन ओज, परम अ प्लस ओज ओ तो औ बन गया, परमौज हो गया। दस के बाद महाधन ऐश्वर्य, आ प्लस ए औ हो गया। महौषध, महा बड़ा आ प्लस औ महौषध हो गया। तो बच्चों अगर आप इसके नियम याद कर लेंगे तो संधि पहचानने में आपको परेशानी नहीं होगी। यण संधि, छोटी ई बड़ी ई छोटा ऊ बड़ा ऊ री के बाद यदि असमान स्वर आता है तब ई का या, उ, ऊ का वा और री का र हो जाता है। इसे यण संधि कहते हैं। अति प्लस अधिक, ती छोटी ई और आ, अत्य आधा ता बन गया, ठीक है।
आधा ता कैसे बना? अत्यधिक। ता में य की आवाज़ सुनाई दे रही है, ई और आ मिलके ये बन गया, आधा शब्द बन गया। ठीक है, अब है अयादि संधि। ए, ऐ, ओ तथा औ स्वर के बाद यदि कोई अन्य स्वर आए तो उसका आय, ए का आय और ओ का अव तथा औ का आव हो जाता है, यह अयादि संधि कहलाती है। ठीक है, ने धन अन, ने और आ, ए और आ मिलके न बन गए, शब्द बना नयन। पो धन इत्र, ओ और छोटी ई क्या बन गया? पवित्र, ई की मात्रा बन गई। ठीक, इसी प्रकार से हम अन्य शब्दों की भी संधि कर सकते हैं। ओ के साथ अन्य स्वर आए तो आव हो जाता है। देखिए, पौ धन अक, यहाँ पर क्या हुआ? अन्य स्वर अक आया तो ये शब्द क्या बन गया आपका? पावक। Thank you.